गुड मॉर्निंग नमस्कार आपके साथ हूँ मैं खुश्बू मनोर मामिश्रा न्यूजेशन के इस स्पेशल सेग्मेंट में आपका बहुत स्वागत है दुनिया पर परमाणू हमले का खत्रा मंडराने लगा है रूस यूक्रेइन वार परमाणू युद्व में बदलता दिखाई दे रहा है रूस ने अमारिका समेथ उन सभी देशों को कड़ी चितावनी दी है जो यूक्रेइन को इस हमले में मदद कर रहे हैं रूस में अमेरिकी मिसाइल से हमला कर यूकरेन ने पुतिन के घुसे से लाल कर दिया है। पुतिन ने भयाना का अंजाम भुगतने की धमकी दी है। आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं। रूस यूकरेन वार को लेकर जिस पास से दुनिया डर रही थी वो डर सब के सामने आ गया है। रूस यूकरेन का ये वार अब सबसे खतरनाक मोड़ पर पहुँच चुका है। यूकरेन ने रूस पर हमले की सबसे खतरनाक लाइन को पार कर दिया है। जिसको लेकर पुतीन लंबे समय से चिताबनी दे रहे थी यूक्रेन बॉर को जो बाइडन ने जाते जाते एक ऐसा मोड दे दिया जिसका खाम्याजा दुनिया को परमाणों यूद के रूप में चुकाना पड़ सकता है अमेरिका ने लंबी दूरी की बाइलेस्टिक मिसाईल से रूस पर हमले को लेकर यूक्रेन पर बैन लगाया हुआ था लेकिन जो बाइडन प्रसासर ने यूक्रेन को अमेरिकी मिसाईल के इस्तेमाल की परमिशन दे दी जिसके तुरंस बाद एक्रेन ने रूस पर तावर्टोट छे बैलेस्टिक मिसाइल से धाबा बोल दिया रूस पर अमेरिकी मिसाइल एटीए सीएमेस से हमले का मतलब है रूस डबलू एमडी यानि वेपेन अप मास डिस्ट्रक्षन से इसका जवाब दे सकता है जिसका मतलब है परमानू हमला रूस याश्पती पुतीन ने अपनी सेना को परमानू हमले के आदेश तक जारी कर दिये हैं कि अमेरीं की मिसाइल के तुरंट बाद रूसिय आश्पavaisी ने परमानू हमले के नियमों में बदलाव पर हस्ताक्षर कर दिया जिसमें साफ specifically कहा गया है, कि रूस पर अगर कोई भी देश चाहे वे परमानू शक्तिसमपन हो या पर्मानों शक्तिस नंपन किसी तीसरे देश की मदद से उस पर मिसाइल हमला करता है या लंबी दूरी तक मार करने वाले ड्रोन से हमला करता है तो रूस अपने पर्मानों हथ्यारों का इस्तमाल कर सकता है युक्रेन ने रूस के ब्रियंसक में सैने ठीकानों को निशाना बनाने का दावा किया है अलाकि रूस के रक्षा मंचाले ने पांच आर्मी टैक्टिकल मिसाइल सिस्टम यानि ATS-CMS को मार गिराने और छटे के सिस्टम को नश करने का दावा किया है रूसी रक्षा मंचाले के मुताविक युक्रेन की ATS-CMS मिसाइल हमले को नश करने के दौरान मलवा एक मिलिटरी फरसिलिटी में गीरा जिस कारण वहां आग लग गई लेकिद रूस को कोई नुक्तान नहीं हुआ है युक्रेन ने यह हमला इस उद्ध के 1000 दिन पर किया था रूसी हमले के 1000 दिन पुरे होने की मौके पर गंगलबार को अपनी संसर को संबोधित करते हुए जिलनस्की ने दावा किया कि आने वाला साल रूसी उद्ध की जंग का निनायक साल होगा ये तैह हो जाएगा किस जंग का विजेता कौन है। ये पूरे विश्यो में सर्वनाश पैदा करेगा, एक mutually assured destruction की इस्तिती पैदा करेगा, क्योंकि nuclear war की जो इस्तिती होगी, उसमें एक सर्वनाशी इस्तिती पैदा होगी, महार सक्तियां एक दूसरे के ओपर नुकलर वेपन्स का इस्तिमाल करके जाहिए रहे कि वो सब कुछ समाप्त कर डालेंगी। रूस्के पूर राश्पती और पुटीन के बहत करीबी। दिमेत्री मेद्वेदेव ने अमेरिकी मिसाइल के परमीशन को इस्तिती विश्रुद के शुरुवात करार दिया है। वही क्रेमली यानि रूस्के पती भावन के परवक्ता। दिमेत्री पेस्कोब ने सक लहजे में कहा आग से खेल रहे हैं और उनका ये फैसला थर्ट बर्ड बोल को सिधे ने उता है। पाइदू लिए अनि इलि पशली लिए अनि न तकोई बिजरसुद। निवर्तमान अमेरिकी प्रसासन आग में घी डाल रहा है और उक्रेन में संघर्ष को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। अमेरिका का निड़ने खतरनाक और गंभीर नतीजे वाला है। रूस युक्रियन संगर्ष में वाशेंग गटन की भागेदारी को बढ़ाता है और बल्ड वार को नियुता देता है इस समय दुनिया की निगाफ पुतीन पटिक गई है पुतीन का पलटवार क्या होगा? कैसा होगा? दुनिया ये सोच कर ही काम पुठी है किसी भी दूसरे देश की तरह रूस की भी अपनी चिंताएं है रूस को अपनी सुरक्षा करने का उतना ही अधिकार है जितना एक नाटो देश के रूप में हमें अपनी रक्षा करने की जरुवत है रूस और युक्रेन दोनों हमारे पडोसी हैं हमें इस समय उनके साथ अपने दोपक्षी संबन में सुधार करने की जरुवत है लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइल ATS-CMS के इस्तेमार की जाज़त देने से अमेरिका ने रूस युक्रेन बार का स्थीम बदल दिया है रूस ने अपने नुकिलियर फसिलिटी को एक्टिव कर दिया है सुधरों के मताविक रूस ने नुकिलियर श्यल्टर भी बनाने शुरु कर दिये हैं एक रिपोर्ट के मुताविक दुनिया भर में जितने नुकिलियर वार हेट्स है उनमें 90 फिस्ति रूस और अमेरिका के पास है फ़ेडेशन आप अमेरिकन सांटिस्ट के मुताविक रूस के वेरिफाइड नुकिलियर वार हेट्स की संख्या 5,58 है जबके अमेरिका के पास 5,428 नुकिलियर वेपन है रिपोर्ट में ये दावा किया गया है कि रूस ने 1710 नुकिलियर वारहेट्स अलग-अलग जगों पर तैनात कर रखे हैं। रूस के पास 870 लैंड-वेस्ट बैलेस्टिक मिसाइले हैं, 640 सब्मरीन से चलने वाली मिसाइले हैं और 200 नुकिलियर वारहेट्स अर्मी वेस्ट पर तैनात कर रखे हैं। रूस की परमानू धंकी ने अमेरिका के भी टेंशन बढ़ा दी है। आलाकर अमेरिका कह chronic, को से नहीं लगता है, को से अपने परमानू हो थियारो की पोजिए क को बदले की जारूत है याल्च्छ पोषियर से खानी परमानू की पोछिशन का दूर मादली क रख्वार्ट है। रूस से भयानक हमले की आशंका की भी युक्रेन ने बड़े हमले शुरू कर दिये है युक्रेन ने रूस के दो शहर बेलगा रोड और वरोनिश्ट पर ड्रोन अटेक की भी बारिश कर दी युक्रेन ने 145 ड्रोन हमले किये है यूक्रेन ने इन ड्रोन अटेक में रूस के सेनी की चानों को बड़ा दुखतान पहुचाने का दावा किया है तो वहीं रूस ने कड़ा दवाब देने की चेताब नहीं दिये रूस ने यूक्रेन के कई ड्रोन को मार गिराने का दावा भी किया है रूस की सेना ने उक्रेण के लिवटी यूएबी को हवा में मार गिराने का वीडियो भी जारी किया है रूस और उक्रेण की वीच बॉर के इस नए फेज में दुनिया को भैभीत कर दिया है पुतीन के तेवर को देखकर लोग सवाल कर रहे हैं कि क्या दुनिया तीसरे फिशुट के मुहाने पर आ गई है और दुनियन कुमार के साथ टीम न्यूज नेशन न्यूज नेशन अब वाटसेप पर खपरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस QR कोड को स्कैन करें